नमस्ते दोस्तों, आपका वैल्यू Educator चैनल में स्वागत है, जहां आप सीखते हो स्टॉक मार्केट में निवेश करके आप कैसे पैसे बना सकते हो। तो मेरा नाम है शशांक और ये वीडियो में हम जानेंगे neogen chemicals के बारे में। तो आप में से ही काफ़ी लोगों ने मुझे neogen chemicals के ऊपर एक सेपरेट वीडियो क्रिएट करने के लिए पूछा था। तो ये जो वीडियो है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो होगा, जरूर इसे कंप्लीट देखिए और वीडियो पसंद आया तो जरूर इसे लाइक कर दीजिए। तो ये जो वीडियो होगा उसमें हम काफ़ी अलग-अलग टॉपिक्स कवर करेंगे, जैसे कि कंपनी का ओवरव्यू क्या है, कंपनी की शुरुआत कैसी हुई थी, Bromine Man Of India के बारे में डिस्कस करेंगे, यानी ये जो neogen chemicals company है उनके जो फाउंडर मिस्टर कनानी है इनके बारे में देखेंगे। इसके अलावा क्या-क्या अलग-अलग जो प्रोडक्ट्स neogen chemicals manufacture करता है इसके बारे में देखेंगे। ये जो कंपनी है इसके बेसिकली दो बिल्डिंग ब्लॉक्स है, एक है उनका लिथियम का सेगमेंट जो inorganic सेगमेंट है और जो दूसरा बिल्डिंग ब्लॉक है that is organic segment या bromine बेस्ड derivatives. तो ये दोनों जो बिल्डिंग ब्लॉक है इसके बारे में काफी डिटेल में जानेंगे। Bromine और लिथियम के यूजेस क्या-क्या है और आगे जाके जो कंपनी है वो कौन से डायरेक्शन में प्रोग्रेस करने वाला है, उनके मार्जिन फिलहाल में कैसे है, आगे जाके कैसे होंगे, इसके बारे में डिस्कस करेंगे। Grignard Reagents क्या होते हैं, इसके अलावा custom synthesis manufacturing, फिलहाल में यदि आप देखोगे तो रिलेटेड टू CSM या क्रैम्स एक स्ट्रक्चरल स्टोरी डेवलप हो रहा है, तो इसके रिलेटेड हम ये वीडियो में काफी डिटेल में डिस्कस करेंगे। ये कंपनी के कॉम्पिटिटिव एडवांटेजेस क्या-क्या है या neogen chemicals का जो रेवेन्यू मिक्स है वो फिलहाल में कैसा है और आगे जाके फ्यूचर में वो कैसे चेंज होने वाला है, उनके मार्जिन्स कैसे चेंज होंगे और इससे उनका जो आरओसी करंटली है और फ्यूचर में कैसा होने वाला है इसके बारे में डिस्कस करेंगे। इसके अलावा पीआई इंडस्ट्रीज के साथ Neogen का हम कंपैरिजन करेंगे और देखेंगे कि पीआई इंडस्ट्रीज लास्ट उन्होंने लास्ट डिकेड में कैसा परफॉर्म किया है और क्या neogen chemicals उनका जो फुटस्टेप्स है वो फॉलो कर रहे हैं या नहीं। इसके अलावा उनका जो प्रोडक्ट पोर्टफोलियो है वो कितना डाइवर्सिफाइड है, फ्यूचर के कैसे कैपेक्स होने वाले हैं, क्योंकि फ्यूचर के कैपेक्स जो है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग है, तो इसके बारे में डिस्कस करेंगे। इसके अलावा फाइनेंशियल्स देखेंगे, पोर्टर फाइव फोर्सेस जैसे हम मोस्ट ऑफ द वीडियो में स्टडी करते हैं तो Neogen के बारे में भी पोर्टर फाइव फोर्सेस का स्टडी करेंगे। मैनेजमेंट के बारे में देखेंगे, ग्लोबल कंपटीशन कैसा है, साइज ऑफ अपॉर्चुनिटी ये भी काफी इंपॉर्टेंट होता है, तो इसके बारे में काफी डिटेल में डिस्कस करेंगे और एंड में ये जो वीडियो है वो कंक्लूड करेंगे। तो पहले हम कंपनी ओवरव्यू से शुरू करते हैं। तो यदि आप देखोगे तो neogen chemicals से जो कंपनी है वो 1991 में शुरू हुई थी और इसकी जो शुरुआत है वो हरीश कनानी इन्होंने की थी और इनको ही Bromine Man Of India कहते हैं, जिसके बारे में हम आगे जाके देखेंगे। और ये जो neogen chemicals company है वो जनरली inorganic और organic, ये उनके दो बेसिकली प्रोडक्ट सेगमेंट्स है। Inorganic में यदि आप देखोगे तो लिथियम आ जाता है और organic में यदि आप देखोगे तो उसमें bromine आ जाता है या bromine के derivatives आते हैं। इसके अलावा उनका थर्ड जो सेगमेंट है that is advance intermediates, जिसमें वो अलग-अलग chemicals जो है या chemistry जो है उसको हैंडल करते हैं। These are basically a bit of complex chemistries और इसके अंदर ही आप देखोगे तो CSM यानी custom synthesis manufacturing आ जाता है।
Over the years, Neogen has developed several bromine and lithium based compounds, advanced intermediates, custom synthesis manufacturing and Grignard reagents. तो ये Grignard reagents क्या है इसके ऊपर हम आगे जाके काफी डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो ये जो सारे अलग-अलग प्रोडक्ट Neogen मैन्युफैक्चर करता है तो इनका मेजरली जो यूज है वो फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज या एग्रोकेमिकल इंडस्ट्रीज, ये इंडस्ट्रीज में होता है। इसके अलावा उनका जो लिथियम बेसिकली मॉलिक्यूल्स है they are basically used into engineering industries और जनरली उनका जो एक्सपोर्ट होता है वो यूरोप, यूएसए और जापान में होता है। Neogen is the largest, आप देखोगे तो bromine compound manufacturer in India and I think it's a only company which are into bromine derivatives. बाकी जो प्लेयर्स हैं they are generally into bromine commodity. तो जनरली ये जो bromine है उसके दो टाइप्स आ जाते हैं या दो टाइप्स के सेगमेंट्स में अलग-अलग जो कंपनीज है वो कैटर करती है। एक हो गया commodity kind of a bromine और दूसरा हो गया स्पेशलिटी या आप देखोगे kind of a niche segment. तो जो neogen chemicals है they are working into a very niche segment, very speciality segment, not into very easy to manufacture या not into very commoditized product. Now we'll discuss about Bromine Man of India. तो यदि आप देखोगे तो Mr. Haridas Kanani, जिन्होंने ये जो कंपनी है उसकी शुरुआत की थी, उनको Bromine Man Of India कहते हैं। तो इसका रीजन यही है कि maximum time of his research या अभी भी जो कंपनी में वो काम करते हैं या जैसे उन्होंने शुरुआत की थी, he work only related to bromine compounds. तो इसीलिए उनको काफी ज्यादा एक्सपीरियंस है। एंड यदि आप देखोगे तो कंपनी का भी फोकस यही है। He is a basically IITian from IIT Mumbai and he has specialize into the niche called as bromine industry. And then आगे जाके वो एडवांस इंटरमीडिएट्स या जो लिथियम बेस्ड कंपाउंड है इसमें भी उन्होंने एंटर किया था। But majorly his core forte is bromine. तो यदि आप chemical कंपनीज में देखोगे तो हर एक chemical कंपनी अलग है। तो यदि जैसे कि एग्जांपल दीपक नाइट्राइट आप देखोगे तो they are specialize into phenol and इसके डेरिवेटिव्स जो आगे जाके आएँगे। इसके अलावा Aarti Industries is specialize into benzene based chemistry. Neogen Chemicals is specialize in basically bromine based chemistry. एक और एक कंपनी है पौषक करके, they are basically specialize into phosgene chemistry. तो यदि आपको पौषक रिलेटेड एक स्पेसिफिक वीडियो चाहिए होगा तो जरूर आप मुझे नीचे कमेंट में लिख के बताइए, मैं आपके लिए जरूर एक डेडिकेटेड एक डिटेल वीडियो करूँगा। तो यही यदि आप देखोगे तो chemical कंपनीज और chemical इंडस्ट्री का खासियत है कि यहाँ पर हर एक जो chemistry है या हर एक जो इंडस्ट्री में से कंपनी है, they cater to different chemistries. तो that is very unique about this basically a field. और इसीलिए हर एक कंपनी इटसेल्फ इंडस्ट्री। यदि आपको bromine स्टडी करना है या आपको Neogen chemical स्टडी करना है तो you have to completely study complete industry of a bromine. Similarly यदि आपको आरती इंडस्ट्रीज को स्टडी करना है then you have to study the benzene industry, similarly phosgene industry. तो ऐसे अलग-अलग केमिस्ट्रीज है तो these are the basically different different segments या different different industries all together. तो यहाँ पर जो रिसर्च है it's quite a extensive research, it's not like a FMCG company और it's not like a auto industry जिसमें जो डिफरेंशिएशन है वो ज्यादा नहीं होता है। Chemical and pharmaceutical companies में कंप्लीटली जो प्रोडक्ट पोर्टफोलियोज रहते हैं वो काफी डिफरेंट होते हैं and that's why it's quite a time consuming process. तो यदि आप देखोगे तो जो Bromine Man Of India है Mr. Haridas Kanani, तो इनका एक स्टोरी है बेसिकली। तो when he started his plant, जब उन्होंने उनका प्लांट जो है वो शुरुआत किया था उनका गुजरात में, तो एक मोरबी डैम करके एक डैम था, तो that dam got basically flooded और उनका जो प्लांट है उसको काफी डैमेज हो गया and then he lost his plant. और जो Mr. Haridas Kanani है, he is basically a technocrat, उनको बिजनेस रिलेटेड ज्यादा आइडिया नहीं था और इसीलिए उनके पास ये जो प्लांट था उसका इंश्योरेंस भी नहीं था and that's why he lost everything. And then he worked almost 10 to 15 years for others to set up same bromine plant. तो यदि आप देखो तो he has struggled a lot, क्योंकि आपके पास खुद का bromine का प्लांट था and then after losing your own plant you are helping others to create basically your competitors, because bromine ये उनका एक नीश था एंड उन्होंने बाकी जो अलग-अलग उनके कॉम्पिटिटर्स हैं he help them to set up their plants. और यदि आप फिर से बाद में देखोगे तो that technocrat again establish his own plant और डेफिनेटली ये समय में उन्होंने इंश्योरेंस लिया होगा and then again he started manufacturing bromine and its derivatives basically. तो आपको ये अंडरस्टैंड करना है कि ये जो जर्नी है it's not a linear journey और it's not a only one directional journey. कभी भी आप बिजनेस करोगे या बिजनेस स्टडी करोगे तो always you go up, you come down and again you go up. Similarly same thing happens with the stocks. इसीलिए स्टॉक्स जब भी नीचे आते हैं, जो स्मॉल एंड मिड कैप्स में रिसेंटली थोड़ा करेक्शन आया था, so you have to understand the story behind the business, management behind the business, उनके प्रोडक्ट्स क्या है, कंपटीशन क्या है। आपको सिर्फ प्राइस नहीं देखना है, which is very easy to understand. तो उसके बाद में यदि आप देखोगे तो ये कंपनी का सिर्फ 80 टू 90% जो रेवेन्यूज है वो सिर्फ दो chemical से आता था, which is lithium bromide and N propyl bromide, which is very concentrated basically kind of a business. Then he set up his R and D center और जो फर्स्ट बेसिकली PHD scientist था उनको उन्होंने हायर किया। इसके बाद में यदि आप देखोगे तो Mr. Kanani, इनका जो सन है डॉक्टर Harin Kanani, तो he is also I I T N from IIT Bombay और उसके बाद में he basically completed his PhD and joined back the company in 2008. तो ऐसे बेसिकली कंपनी का डेवलपमेंट हुआ एंड आफ्टर 2016 यदि आप देखोगे तो they acquired a company called as Solaris and after this acquisition उनकी जो कैपेसिटी है वो इंक्रीज हो गई 45,000 लीटर्स टू 1,30,000 लीटर्स।
और इनका जो टर्नओवर है या उनके जो रेवेन्यूज है that has increase from 110 crore to लगभग 240 करोड़ इन 2019। सिमिलरली उनकी जो inorganic कैपेसिटी है which is basically lithium की कैपेसिटी, वो उनका जो दहेज का फिलहाल में कैपेक्स चल रहा है, उनका inorganic का कैपेक्स कंप्लीट हो गया और कैपेक्स कंप्लीट होने के बाद वो जो कैपेसिटी है वो डबल हो गई लगभग 2400 मैट्रिक टन। इसके अलावा उनका ऑर्गेनिक यानी जो bromine है उसका कैपेक्स फिलहाल में चल रहा है, इसके बारे में आगे जाके डिस्कस करेंगे। अभी हम neogen chemicals के प्रोडक्ट सेगमेंट्स देख लेते हैं। तो Neogen Chemicals basically works into four different product segments. पहला है उनका bromine, दूसरा है advance intermediates, third is basically their lithium या inorganic segment and fourth one is their custom synthesis and manufacturing. तो यदि आप bromine देखोगे तो bromine is a very highly reactive and very niche chemistry and it needs very high level of expertise to handle bromine. And currently ये जो bromine है वो टोटल उनके रेवेन्यूज है उसका 50% कंट्रीब्यूट कर रहा है। एडवांस इंटरमीडिएट्स यदि आप देखोगे तो advance intermediates are currently up to 30% of the revenues and again advance intermediates में वो अलग-अलग जो chemistry है which are apart from bromination that they are basically handling and इससे उनके जो मार्जिन है वो आगे जाके काफी बढ़ेंगे and it's basically a highly R and D product या highly R and D based आप देखोगे तो segment. Third segment is CSM यानी custom synthesis manufacturing. यहाँ पे बेसिकली जो innovators रहते हैं, जो यूएस या जापान या यूरोप की कंपनीज है, they basically give the contracts to companies like Neogen Chemicals और वो उनके लिए स्पेसिफिक कुछ जो मॉलिक्यूल्स हैं that they develop. इसके अलावा their next segment is Grignard reagents. तो Grignard reagents is again a थोड़ा टेक्निकल प्रोडक्ट। उन्होंने 20 ईयर से ये जो प्रोडक्ट लाइन है इसके ऊपर काम किया है and almost they have developed 24 different types of agents. Grignard reagents के बारे में हम आगे जाके और डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो basically these reagents can not be stored for longer period of time, तो आगे जाके हम और देखेंगे। इसके अलावा Lithium कंपाउंड से उनका लास्ट सेगमेंट है। इसमें यदि आप देखोगे तो इसका जो यूज है जनरली इंजीनियरिंग कंपनीज करती है, जैसे कि थर्मैक्स है या इसके अलावा वोल्टास है। तो ये जो Lithium कंपाउंड्स है वो VAM यानी vapour absorption machines and HVAC machines, ऐसे अलग-अलग मशीन जो बेसिकली एयर कंडीशनिंग या एयर कूलिंग के लिए जो मशीनरीज है इसमें यूज होते हैं। तो इसके बाद में यदि आप देखोगे तो प्रोडक्ट पोर्टफोलियो है उनका, bromine का अलग है, एडवांस इंटरमीडिएट्स है, ग्रिग्नार्ड्स है एंड Lithium है। तो bromine में उनके जो मेजर प्रोडक्ट्स है they are based on organobromide. Advance intermediates में अलग-अलग आप देखोगे तो प्रोडक्ट्स है which are आप देखोगे तो apart from the bromination as a chemistry. Grignard reagents are basically based on magnesium, chlorine and bromine, यानी मैग्नीशियम प्लस क्लोरीन और मैग्नीशियम प्लस bromine, इसका बेसिकली मीनिंग होता है grignard reagents. तो यदि आप देखोगे तो मिथाइल मैग्नीशियम क्लोराइड या methyl magnesium bromide, ethyl magnesium chloride, ethyl magnesium bromide, तो बेसिकली मैग्नीशियम और क्लोरीन का जब भी reaction होता है या मैग्नीशियम प्लस bromine का जब भी reaction होता है, that are called as basically a Grignard reagents. And उसके बाद में Lithium सेगमेंट में भी उनके अलग-अलग प्रोडक्ट्स हैं। इसके अलावा they are handling the different chemistries like alkylation, oxidation, डीहैलोजनेशन या सुजुकी कपलिंग, हाइड्रोजनेशन और बायोकैटलिस्ट। अभी हम शुरुआत करते हैं कि bromine ये जो कंपाउंड है वो पीरियोडिक टेबल से कहाँ पे आता है, क्योंकि ये जो कंपाउंड है it's a very interesting compound. तो थोड़ा बैकग्राउंड पहले देखते हैं, bromine का हिस्ट्री जानते हैं, bromine की क्या-क्या एप्लीकेशंस है, and then will move forward with the lithium and उसके आगे ये जो neogen chemicals है how they are using basically these different chemistries और उसका जो प्रॉफिटेबिलिटी है वो करंटली कैसा है और फ्यूचर में कैसे होने वाला है। तो यदि आप हैलोजन ग्रुप में देखोगे तो पहला है फ्लोरीन, उसके बाद में क्लोरीन है, then bromine and then last में आयोडीन है। तो halogen group is again a very interesting kind of a group in a periodic table. तो ये जो हैलोजन ग्रुप में अलग-अलग एलिमेंट्स है उसमें यदि आप देखोगे तो लास्ट जो ऑर्बिट होता है उसमें जनरली सेवन इलेक्ट्रॉन्स होते हैं एंड इसीलिए most of the elements out of this halogen group are very very highly reactive. इसीलिए यदि आप देखोगे तो fluorine is also very highly reactive, इसीलिए it's a very niche chemistry and Navin fluorine is basically catering to this specific chemistry. उसके बाद में क्लोरीन आ जाता है, then chlorine is also highly reactive. Valiant Organics का जो क्लोरोफेनॉल्स है basically that are dependent on the chlorination. इसके बाद में ब्रोमिनेशन है which basically Neogen is catering. तो ये उनका बेसिकली हो गया bromine. सिमिलरली यदि आप देखोगे तो दूसरा जो सेगमेंट है that is lithium. तो lithium is found in the first column of the periodic table below hydrogen and it belongs to the alkali metals group and it is the lightest of the solid metals. So this is the basically introduction about the lithium and bromine. Now we'll see कि bromine के क्या-क्या अलग-अलग uses है और ये जो bromine है इसके derivatives कौन से हैं and इसको Neogen कैसे ये बेसिकली अपॉर्चुनिटी को कैटर कर रहा है। तो bromine is a third lightest halogen जो हमने पीरियोडिक टेबल में देखा and it is a fuming reddish brown liquid at room temperature. It's a very pungent odour and irritating to the skin. तो ये जो bromine का नाम है इसका भी एक स्टोरी है। यदि आप देखोगे तो bromine ये जो नाम है वो ग्रीक वर्ड से आया है bromos and that means something that smells bad. और ये जो bromine है it is a basically a non metal and it's a only non metal कि जो रूम टेम्परेचर पे लिक्विड फॉर्म में होता है। इसके अलावा यदि आप देखोगे तो जनरली रॉ जो bromine होता है it causes a lot of, आप देखोगे तो health hazards, it's a very dangerous chemical. पर यदि इसको प्रोसेस किया जाता है या उसके जो derivatives है इसके काफी एप्लीकेशंस है जो आप यहाँ पे देख सकते हो, लाइक फ्लेम रिटार्डेंट्स, यानी आप देखो तो आग बुझाने के लिए इसका काफी यूज होता है। मेजरली जो इंडस्ट्री है लगभग 40 टू 50% ऑफ the जो इंडस्ट्री है bromine की that is based on flame retardants. और neogen chemicals जो है they are not basically working under this segment, they have some special uses, या वो जो बेसिकली chemical manufacture कर रहे हैं उनके कुछ एक स्पेशल यूजेस है। इसके अलावा डाइज एंड पिगमेंट्स में यूज होता है, एग्रोकेमिकल्स में यूज होता है, pharma intermediates, water treatment and film photography, ये अलग-अलग यूजेस है bromine के। यदि आप bromine की हिस्ट्री देखोगे तो ये जो bromine है वो 1825, 1826 में डिस्कवर हुआ था। और ये जो bromine chemical है वो बेसिकली दो अलग-अलग साइंटिस्ट ने इंडिपेंडेंटली डिस्कवर किया था। फर्स्ट जो है जो जर्मन केमिस्ट है जिनका नाम है कार्ल जेकब लॉविग, और जो दूसरा है बेसिकली is a French, उनका नाम है एंटनी बेलार्ड।
तो उसके बाद में 1835 में इसका पहला यूज आया जो फार्मास्यूटिकल्स में था। देन 1930 में वाटर ट्रीटमेंट का यूज समझ में आया। देन 1950 में फायर सेफ्टी के लिए, जैसे कि आप देखोगे तो फ्लेम रिटार्डेंट्स। देन 1960s में रबर का एप्लीकेशन सामने आया और उसके बाद में 2000 ईयर में मर्क्यूरी कैप्चर करने के लिए भी यदि आप देखोगे तो bromine ये जो chemistry है उसका यूज होता है। नाउ विल सी bromine के कौन-कौन से मैन्युफैक्चरर्स है पूरे दुनिया में। तो यदि आप देखोगे तो bromine का भी एक इंटरेस्टिंग हिस्ट्री है। तो जनरली मोस्ट ऑफ द जो bromine है वो यदि आप देखोगे तो वो डेड सी के आसपास मिलता है। तो डेड सी ये जो बेसिकली आप देखोगे जो लोकेशन है that basically separates two countries, one is Jordan and another is Israel. तो यदि आप यहाँ पर मैप में देखोगे तो यहाँ पर बीच में रेड सी है और लेफ्ट साइड में जो इसराइल है तो यहाँ पर ICL Israel Chemical Limited करके एक कंपनी है, that is again a largest manufacturer of bromine, जो टोटल वर्ल्ड का 1/3 bromine है that is basically manufactured by ICL। इसके अलावा जो लीडिंग ग्लोबल मैन्युफैक्चरर्स आप देखोगे तो अल्बेमार्ले जो यूएसए का एक कंपनी है, they have a joint venture with Jordan Bromine company, जो आप राइट साइड में यानी ये जो डेड सी है उसके राइट साइड में देख सकते हो ब्लू कलर में। इसके अलावा केमशुरा एक कंपनी है, basically they acquired the Lanxess in 2017। तो अल्बेमार्ले, आईसीएल और केमशुरा ये तीनों कंपनीज मिलके टोटल वर्ल्ड का लगभग 70% का जो bromine है दैट दे मैन्युफैक्चर। India में भी कुछ जो bromine है वो मिलता है रन ऑफ कच्छ में, तो यहाँ पर 2018 में गवर्नमेंट ने अलाउ किया था टू एक्सट्रैक्ट द bromine. और ये जो bromine है वो जनरली एक्सट्रैक्ट होता है सी वाटर से या ब्राइन वेल या ग्राउंड वाटर और सॉल्ट लेक से। Now will see very important point, ये जो कंप्लीट ब्रोमिनेशन इंडस्ट्री है वो कैसे डिवाइड हुआ है या ये जो bromine एलिमेंट है इसके बेसिकली यूजेस क्या-क्या है। तो यदि आप देखोगे तो मेजरली जो bromine का यूज होता है that is use as a flame retardants. लगभग टोटल इंडस्ट्री का 47% जो बेसिकली यूजेस है ये bromine का that is under flame retardants. तो कंपनीज लाइक अल्बेमार्ले, तो basically they are into flame retardants और ये एक कमोडिटी टाइप का बिजनेस है जहां पर आपका वॉल्यूम बहुत ज्यादा होता है while your value is quite less. But Neogen basically ये जो कमोडिटी स्पेस है उसमें वो जनरली काम नहीं करते। They have a very niche kind of a chemistry जो स्पेसिफिक या स्पेशलिटी एप्लीकेशंस है bromine के, उसमें वो बेसिकली आप देखोगे तो अलग-अलग वो जो प्रोडक्ट्स है वो मैन्युफैक्चर करते हैं। इसके अलावा जो अदर्स है दैट इज 37% एंड जो फार्मास्यूटिकल एंड एग्रोकेमिकल्स है टोटल इंडस्ट्री का दैट इज अबाउट 16%। और ये जो bromine का एग्रोकेमिकल्स और फार्मास्यूटिकल्स में जो एप्लीकेशन है that is nothing but the speciality kind of application. और इसमें से जो कंप्लीट इंडस्ट्री है स्पेशलिटी एप्लीकेशंस का, इसमें से लगभग 8% is catered by the Neogen chemical. उसके बाद में अभी हम लिथियम और उसके यूजेस देखेंगे। तो lithium is basically a third element in the periodic table जो हमने पहले देखा, और इसका जो डिस्कवरी है वो 1817 में हुआ था। एंड ये जो लिथियम है it's a silvery coloured solid when purified. Lithium ये जो नाम है वो भी यदि आप देखोगे तो वो ग्रीक वर्ड से आया है लिथियोस, तो इसका मीनिंग बेसिकली स्टोन और रॉक, क्योंकि मेजरली जो लिथियम का एक्सट्रैक्शन होता है that is from the big rock. Although it is a metal, it is very soft enough to cut with the knife, और यदि आप देखोगे तो it's also floats on a water. And lithium generally found in everyday object such as medicine and batteries. तो यदि आप देखोगे तो इलेक्ट्रिक व्हीकल का जनरली जो बूम चल रहा है, तो इसके लिए जो बैटरी लगती है, इलेक्ट्रिक जो बैटरी लगती है, that is basically lithium ion battery. पर करंटली neogen chemicals जो लिथियम के सेगमेंट में काम कर रहे हैं, तो उसका जो एप्लीकेशन है that is not basically into electric vehicle के बैटरीज। वो जो कंपाउंड्स या chemical मैन्युफैक्चर कर रहे हैं उसका जो बेसिकली एप्लीकेशन है it is generally into engineering systems, जैसे कि आप देखोगे तो air conditioning systems, vapour absorption machines which are developed by the companies like the Thermax या इसके अलावा वोल्टास। जो लिथियम है इसके अलग-अलग यूजेस है, जैसे कि एक तो हो गया बैटरी, इसके अलावा मेडिकेशन में इसका यूज होता है, फायर वर्क्स में, सिरामिक एंड ग्लास इंडस्ट्री में होता है, air purification which is the application of Neogen's chemicals, इसके अलावा पॉलीमर्स एंड फाइन chemical में भी इसका यूज होता है। तो यदि आप ग्लोबल रिजर्व्स देखोगे लिथियम के, तो ग्लोबल जो रिजर्व्स यानी जहां से लिथियम मैक्सिमम मिलता है, they are basically into Argentina, Chile, Bolivia. तो यहाँ पर लगभग टोटल दुनिया का 45% ऑफ जो लिथियम है वो यही कंट्रीज में है। इसके अलावा ऑस्ट्रेलिया में लगभग 40% का जो लिथियम है वहां से आता है। डोमेस्टिकली यानी India में लिथियम का ज़्यादा कोई सोर्सेस नहीं है, we are trying to find out the lithium, but यहाँ पे India में ज़्यादा कोई सोर्सेस है नहीं। तो लीडिंग ग्लोबल मैन्युफैक्चरर्स यदि आप देखोगे लिथियम के, तो विच आर अगेन अल्बेमार्ले, इसके अलावा चाइना में कुछ कंपनीज है एंड चिली में एक कंपनी है, इसके अलावा पिलबारा मिनरल्स या और एक कंपनी। तो ये जो लिथियम है इसको बेसिकली दो फॉर्म्स में एक्सट्रैक्ट किया जाता है। एक जो फॉर्म है उसका नाम है lithium carbonate and another form is basically lithium hydroxide. तो लिथियम कार्बोनेट यदि आप देखोगे तो it is source from the concentrated salt water and brines, और जो लिथियम हाइड्रोक्साइड है which is basically source from hard rock spodumene. अभी हम देखते हैं कि लिथियम का जो प्रोडक्शन है वो कौन-कौन से कंट्रीज में कितना है। तो यदि आप देखोगे फर्स्टली तो lithium is one of the most widely used and studied medications for treating bipolar disorder and again it is approved by USFDA medication for mood stabilizer. इसके अलावा जो लिथियम कंपाउंड्स है इसका जो मेजरली यूज है वो फार्मास्यूटिकल और इंजीनियरिंग जो इंडस्ट्रीज है इसमें होता है। India में जैसे कि मैंने आपको पहले कहा कि ज़्यादा जो सोर्सेस है या रिसोर्सेस है वो लिथियम के नहीं है। We are trying to find out the other resources of lithium, but currently ज़्यादा अवेलेबल है नहीं। और यदि आप देखो तो जो मैक्सिमम रिजर्व्स है लिथियम के वो ऑस्ट्रेलिया में ही है, इसके अलावा चिली, अर्जेंटीना और चाइना में भी आप देखो तो कुछ रिजर्व्स है। अभी हम देखते हैं कि ये जो लिथियम ब्रोमाइड है या जो लिथियम का एप्लीकेशन Neogen बेसिकली कौन-कौन से एप्लीकेशंस में करते हैं। तो यहाँ पर यदि आप देखोगे तो this is, these are the basically HVAC machines या VAM machines यानी वेपर एब्सॉर्प्शन मशीन्स। तो यहाँ पर लिथियम का यदि आप यूज देखोगे तो lithium bromide is widely use in compressors for air conditioning chillers, Absorption chillers are used mostly for large installations when electricity is limited and heat is abundant. तो जनरली जो बड़े स्पेसेस होते हैं या जो बड़े मॉल्स है या शॉपिंग कॉम्प्लेक्स है या जो बड़े ऑफिसेस होते हैं, इसमें एयर कंडीशनिंग के लिए यदि आप देखोगे तो ये जो VAM machine है या HVAC machine है वो एयर कंडीशनिंग के लिए या जो बेसिकली हवा है वो ठंडा करने के लिए इसका यूज होता है। और ये जो मशीन है उसमें लिथियम ब्रोमाइड का यूज होता है। अभी हम देखते हैं कि bromine और लिथियम के प्राइजेस जो है वो रिसेंटली उसमें कैसा मूवमेंट आया था। तो ये लेफ्ट साइड का जो प्राइस है वो bromine का है और यहाँ पे जो करेंसी है वो बेसिकली आरएमबी है, इट्स अ चाइनीज करेंसी। तो यहाँ पे bromine के जो प्राइजेस है वो कंटिन्यूसली अप ट्रेंड में है from last four five years. While lithium का यदि आप देखोगे तो इट्स अ कंप्लीटली अपोजिट और यहाँ पर जो करेंसी है दैट इज बेसिकली येन यानी जापानीज करेंसी है। तो यहाँ पर काफी फॉल हो गया था फ्रॉम 2017 टू 2020। तो neogen chemicals का जो inorganic सेगमेंट है which is generally about 20% of their business, तो यहाँ पर भी थोड़ा इंपैक्ट आया था क्योंकि यहाँ पर आप देखोगे तो उनके जो रेवेन्यूज है that reduce about 15 to 17 crore और उसके बाद में थोड़ा अभी रिकवरी आया है लिथियम के प्राइजेस में। तो जनरली ज़्यादा अफेक्ट नहीं होता है because their contracts are for the long term contracts. पर यहाँ पर सपोज बहुत ही ज़्यादा गिरावट आ जाती है प्राइजेस में तो जनरली कुछ इंपैक्ट आ सकता है। तो इसके बाद में अभी हम देखेंगे कि चाइनीज जो chemical इंडस्ट्री है उसमें जो चेंजेस आ रहे हैं मेजरली ड्यू टू जो एनवायरनमेंट के रिलेटेड कंसर्न्स है, इसके वजह से जो चाइनीज गवर्नमेंट है वो बेसिकली जो अलग-अलग chemical प्लांट्स है विच आर इनएफिशिएंट प्लांट्स, उन्होंने वो क्लोज डाउन किए हैं। तो इसका इंपैक्ट क्या है basically total global chemical industry में और स्पेसिफिकली इंडियन chemical इंडस्ट्री में कैसा आ रहा है, which is I think a very big opportunity for this decade, क्योंकि यहाँ पर जो रिप्लेसमेंट हो रहा है फ्रॉम चाइना टू India या चाइना प्लस वन जो बेसिकली आप देखोगे तो एक मूवमेंट शुरू हुआ है, जो ग्लोबल इनोवेटर्स है that are basically shifting towards India as a more secured source. तो I think it's a very very long time के लिए एक अपॉर्चुनिटी है प्रोबेबली फॉर दिस डिकेड। तो यदि आप देखोगे तो रिसेंटली चाइना में काफी अलग-अलग जो chemical कंपनीज है उसमें ब्लास्ट हुए थे और इसीलिए चाइनीज गवर्नमेंट बहुत स्ट्रिक्ट हो गया रिलेटेड टू एनवायरनमेंट और इसीलिए जो ग्लोबल बेसिकली सप्लाई है दैट फॉलन अ लॉट और इसीलिए India को काफी एक बेनिफिट मिल रहा है। इसके अलावा जो चाइना का ब्लू स्काई पॉलिसी है that is also affecting Chinese industry, इसके बारे में मैंने आपको पहले भी काफी डिटेल में एक्सप्लेन किया था। और इसके अलावा सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि चाइना में जो ग्राउंड वाटर है दैट इज एक्चुअली रिड्यूसिंग और इसीलिए जो चाइनीज कंपनीज है that are not basically able to compete specifically into bromine chemistry. और इसीलिए बेसिकली जो Neogen जैसी कंपनीज है which are very highly focused on R and D in bromination, तो उनको काफी आगे जाके बेनिफिट मिल जाएगा। अभी हम bromine इंडस्ट्री का वैल्यू चेन देखेंगे और Neogen chemical स्पेसिफिकली कौन से जो ब्लॉक है उसको कैटर कर रही है इसके बारे में जानेंगे। तो always it starts with the key starting material which are basically chemicals. उसके बाद में इंटरमीडिएट्स आता है विच इज सेकंड ब्लॉक जिसमें neogen chemicals काम करते हैं।
Third block is active ingredients in case of agrochemicals और एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स यानी API in case of pharmaceuticals, और जो लास्ट ब्लॉक है विच आर बेसिकली फॉर्मुलेशंस। तो इसके बाद में अभी हम देखते हैं कि Grignard reagent क्या होता है। तो basically reaction of magnesium with chlorine and magnesium with bromine. तो ये जो reaction है उससे अलग-अलग कंपाउंड फॉर्म होते हैं। तो इसमें से यदि आप देखोगे तो neogen chemicals लगभग 24 जो कंपाउंड्स है विच दे आर मैन्युफैक्चरिंग, और ये जो Grignard reagents है इसमें neogen chemicals को लगभग 20 इयर्स का एक्सपीरियंस है। And these are quite difficult to store for a long period of time, and then they can be stored in a flask filled with the argon gas, but, uh, generally for a very short period of time. तो it's a technical product जिसमें बेसिकली neogen chemicals में काफ़ी एक्सपर्टाइज उन्होंने गेन की है over the period of time. यदि आप neogen chemicals का ब्रॉड पिक्चर देखोगे तो it's a very R and D focused company and they are basically catering more towards a complex chemistry जिसमें जनरली ज़्यादा कंपटीशन नहीं है, एंड मे बी आगे जाके उनके मार्जिन इसीलिए काफ़ी इंक्रीज हो सकते हैं और इसी वजह से उनका जो आर ओ सी है फ्यूचर का that will also increase, that is my basically expectation. इसके बारे में हम आगे जाके और कुछ डिटेल्स देखेंगे। तो उसके पहले हम CSM ये जो बिजनेस है custom synthesis manufacturing, ये बेसिकली क्या है and how Neogen Chemicals basically catering to this segment. तो यदि आप देखो तो ये जो CSM होता है उसमें जनरली एक ग्लोबल इनोवेटर होता है जो जनरली यूएस हो गया या जापान हो गया या यूरोप हो गया, तो ऐसे कंट्रीज में होते हैं। दे बेसिकली फाइंड या इनोवेट न्यू मॉलिक्यूल्स, और ये जो मॉलिक्यूल्स एक बार उसका इनोवेशन होने के बाद they come to the Chinese या Indian companies to manufacture it at a lower cost, क्योंकि बाकी जो कंट्रीज है, जो डेवलप कंट्रीज है जैसे कि यूएस है या जापान है या इसके अलावा यूरोप है, उसमें कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन काफ़ी ज़्यादा होता है। इसके कंपैरिजन में India और चाइना में कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन काफ़ी कम है। That's why these innovators basically come to these countries और बाद में India और चाइना में इसका प्रोडक्शन होता है। तो यहाँ पे इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि यहाँ पे लॉन्ग ड्यूरेशन के कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं और यही लॉन्ग टर्म कॉन्ट्रैक्ट्स के वजह से आप देखोगे तो एक over the period of time का रेवेन्यू विजिबिलिटी काफी क्लियर होता है, because generally ये जो कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं वो कैंसिल नहीं होते। तो यदि आप देखो तो मेजरली ये जो ट्रेंड है वो फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज में है, but recently that trend also started into chemical companies. तो फॉर एग्जांपल या biggest example will be Aarti Industries. तो आरती इंडस्ट्रीज को 3 कॉन्ट्रैक्ट्स मिले थे। अनफॉर्चुनेटली जो फर्स्ट कॉन्ट्रैक्ट है वो कैंसिल हो गया, बट ऐसा नहीं है कि कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल होने के बाद जो मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है जो India में उनको कुछ भी नहीं मिलता। तो एक तो आप प्रोडक्ट खरीदो, if you cannot buy the product आप उसका मुझे कॉम्पेंसेशन दो। बेसिकली वही आरती इंडस्ट्रीज में हुआ है। तो यहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल होने के बावजूद भी Aarti Industries got very good amount of उसका बेनिफिट या उसका आप देखोगे तो कॉम्पेंसेशन।
इसके अलावा second example would be the Navin Fluorine, उनका भी एक हाई परफॉर्मेंस प्रोडक्ट एचपीपी ये जो सेगमेंट है इसके लिए एक नया कैपेक्स चल रहा है। And interesting thing in contract manufacturing is this कि जो बेसिकली इनोवेटर होता है या आपका जो कस्टमर या क्लाइंट होता है, they also again co invest in your own plants या जो मैन्युफैक्चरिंग प्लांट्स होते हैं। तो it's a very very good opportunity. और थर्ड मुझे लगता है कि third would be the Neogen Chemicals, जिन्होंने ये जो कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरिंग है जस्ट दे स्टार्टेड और ये काफी आगे जाके मुझे लगता है कि स्केल हो सकता है। तो यहाँ पर कैसा होता है कि डायरेक्ट में भी इनोवेटर जो है वो Neogen में कुछ केसेस में directly they may not be link, जैसे कि suppose Pfizer it's a innovator, तो they may not be directly link with the Neogen Chemicals. तो इसमें क्या होता है कि फाइजर ने एक कॉन्ट्रैक्ट इंडियन कुछ फार्मास्यूटिकल कंपनीज को दिया, जैसे फॉर एग्जांपल हाइकल हो गया या दिवीज लैब हो गया, and then Divi's and Hikal will give a contract to Neogen Chemicals की ये नया मॉलिक्यूल है, इसके रिलेटेड मुझे bromine का पर्टिकुलरली कोई एक डेरिवेटिव लगेगा या उसका पर्टिकुलरली कोई एक कंपाउंड लगेगा। Then Neogen manufacture it for the Divi's या हाइकल, एंड देन दिवीज या हाइकल जो है वो बेसिकली ये जो मॉलिक्यूल है उसको आगे सेंड करते हैं टू इनोवेटर कंपनीज लाइक जो फाइजर है या इसके अलावा मर्क है। तो यदि आप देखोगे तो due to this value addition final molecule prices can go up to 100 to 200 dollar. तो जनरली यदि आप देखोगे तो सिर्फ bromine या कमोडिटी bromine या जिसमें ज़्यादा इनोवेशन नहीं है उनका जो मॉलिक्यूल है उसकी price range is about 7 to 15 17 dollar या may be about 20 dollar. But यदि आप काफ़ी ज़्यादा इनोवेशन करते हो या जनरली लॉन्ग टर्म के कॉन्ट्रैक्ट से if it's a very complex kind of a molecule then इसका जो प्राइस है it can go up to 100 to 200 dollar and that's why their margins also can increase in future. अभी हम देखते हैं कि CSM से करंटली कैसे रेवेन्यूज आए हैं and how basically this segment has scaled up. तो यदि आप 2016 में देखोगे तो सिर्फ 20 लाख आए थे neogen chemicals को फ्रॉम CSM यानी custom synthesis manufacturing. और यदि आप करंटली देखोगे यानी 2021 में it has increase to 34 crore, तो काफी एक सिग्निफिकेंट जंप है। एंड I am expecting कि नेक्स्ट 2-3 इयर्स में भी यहाँ पर काफी एक सिग्निफिकेंट जो पोर्शन होगा उनके रेवेन्यूज का that will come basically from CSM यानी custom synthesis manufacturing. Now will see कि ये जो मैन्युफैक्चरिंग होता है custom synthesis या बेसिकली कोई भी एक chemical कंपनी में क्या एक प्रोसीजर फॉलो किया जाता है बिफोर फाइनल प्रोडक्शन या बिफोर कमर्शियल प्रोडक्शन। इसके रिलेटेड मैंने आपको एक एग्जांपल दिया था वैलिएंट ऑर्गेनिक्स का। तो वैलिएंट ऑर्गेनिक्स का एक प्रोडक्ट है जिसका नाम है पैरा अमीनोफिनॉल यानी पीएपी। तो they were getting some colour issues, तो यहाँ पर वो ट्रायल प्रोडक्शन में थे and then after that they resolve that issues and उसके बाद में फिर जो कमर्शियल प्रोडक्शन है वो भी आप देखोगे तो फिलहाल में शुरू हुआ। तो जनरली ये जो कंप्लीट प्रोसेस है उसमें टोटल 4 ब्लॉक्स होते हैं। फर्स्ट इज ग्राम या किलो स्टेज। ये जो ब्लॉक है इसमें आप देखोगे तो first batch is made in small quantities for quality assurance.
जो सेकेंड ब्लॉक है विच इज़ पायलट स्टेज, उसमें यदि आप देखोगे तो initial batches are form during the pilot stage for the preliminary study and conducted to evaluate the feasibility of that particular chemistry या दैट पर्टिकुलर मॉलिक्यूल। तो ये सेकेंड स्टेज हो गया। इसके बाद में नेक्स्ट स्टेज आता है which is the third stage, which is the trial stage. इसमें large quantities are made and send for the approval for the client. और जो फाइनल स्टेज है वो कमर्शियल स्टेज है, यानी सारे अप्रूवल्स मिलने के बाद सारे जो स्टडीज है बेसिकली प्री फिजिबिलिटी स्टडी, ये कंप्लीट होने के बाद फाइनली कमर्शियल जो प्रोडक्शन है उसकी शुरुआत होती है। तो करंटली जो neogen chemicals का एक नया कैपेक्स आ रहा है in Dahej, in which they are doing the capex for the जो bromine रिलेटेड उनके कंपाउंड्स, तो इसमें उनके जो कंपाउंड्स है उसके रिलेटेड उनको क्लाइंट से ऑलरेडी अप्रूवल आ गया है and now they are scaling up basically those quantities into a commercial production. अभी हम देख लेते हैं कि ये जो bromine इंडस्ट्री है या ये जो इंडस्ट्री जिसमें Neogen बेसिकली कैटर कर रहा है, तो उसमें क्या-क्या अलग-अलग कॉम्पिटिटिव एडवांटेजेस है। तो first is the limited demand. तो काफ़ी ऐसे जो मॉलिक्यूल्स neogen chemicals manufacture कर रहा है तो उसमें आप देखोगे तो most of the market share Neogen Chemicals का ही है एंड उनकी डिमांड भी यदि आप देखोगे तो it's a very limited demand for certain molecules. तो ये एक एंट्री बैरियर हो जाता है नए कॉम्पिटिटर को कॉम्पीट करने के लिए या ये सेगमेंट में एंटर करने के लिए। इसमें हम आगे जाके देखेंगे कि Neogen का जो ग्रोथ है वो कौन-कौन से अलग-अलग एरिया से आ सकता है, but definitely this is a one entry barrier. इसके अलावा जो मॉलिक्यूल्स है उनका साइज भी यदि आप देखोगे तो it's a smaller size, so it's basically quite difficult to handle many molecules. यदि आप लिमिटेड कुछ मॉलिक्यूल्स को हैंडल करते हो और उसको सेल अप करते हो तो ये हैंडल करने के लिए थोड़ा ईजी आता है। सपोज आप बहुत सारे मॉलिक्यूल्स को हैंडल कर रहे हो, साइज उसका छोटा है, उसका जो टोटल रेवेन्यूज है पर मॉलिक्यूल वो छोटा है, then it becomes difficult, but it again acts as a entry barrier. और इसमें ही neogen chemicals का स्पेशलिटी है। इसका related example could be a Balkrishna Industries. The third competitive advantage for Neogen Chemicals can be customer approvals, क्योंकि कस्टमर अप्रूवल्स के लिए भी काफी आप देखोगे तो समय जाता है, तो it's a time consuming process. इसके अलावा जो रॉ मटेरियल का जो प्रोक्योरमेंट है, जो स्मॉलर प्लेयर्स है, सपोज ये इंडस्ट्री के bromine या लिथियम इंडस्ट्री के लिए, तो that can be a bit challenging for them. पर यदि आप neogen chemicals देखोगे तो neogen chemicals के लॉन्ग टर्म कॉन्ट्रैक्ट्स है with the bromine and lithium manufacturers in a global level. तो यदि आप उनका bromine स्पेसिफिकली देखोगे तो लगभग 80% का जो bromine है that they are procuring from Indian basically manufacturers of bromine, while 20% का जो bromine है वो, वो इंपोर्ट कर रहे हैं फ्रॉम अदर कंट्रीज। यदि लिथियम के साइड में आप देखोगे तो lithium is basically not found in India या उसका कोई मैन्युफैक्चरर नहीं है, तो कंप्लीट जो डिपेंडेंसी है for Neogen Chemicals for lithium is basically आप देखो तो out of India, but lithium is contributing about 20% of their revenues, while 80% of their revenues जो है that are basically coming from bromine या जो बाकी अलग-अलग केमिस्ट्रीज है इनसे उनके मैक्सिमम रेवेन्यूज आ रहे हैं। तो यहाँ पर जो रिस्क है there is a some kind of a risk because जो Lithium है वो इंपोर्ट हो रहा है कंप्लीटली, बट वो उनके कंप्लीट पोर्टफोलियो का एक स्मॉल सेक्शन है। एंड जो लास्ट पॉइंट है that can be a technical know how. तो यहाँ पर जो जनरली जो ब्रोमिनेशन है या जो एडवांस bromine derivatives है वो काफ़ी एक टेक्निकल प्रोडक्ट है, R and D driven basically ये आप देखोगे तो एक कंप्लीट सेक्टर है। तो यहाँ पर टेक्निकल नो how और आर एन डी में ज़्यादा फोकस होना एंड उसके बाद में आपको जो रिजल्ट्स है वो you don't get the results immediate, तो इसके लिए काफ़ी समय लगता है and over the period of time you basically get the results. तो यहाँ पर that also can act as a competitive advantage या entry barrier for their competitors to enter into this segment of speciality bromines and speciality lithium basically या एडवांस इंटरमीडिएट्स, जिसमें अलग-अलग bromine के अलावा काफ़ी अलग केमिस्ट्रीज के related they are basically working. Now will see कि सेगमेंट वाइज रेवेन्यूज कैसे आ रहे हैं Neogen's के लिए। तो neogen chemicals बेसिकली तीन मेजरली जो सेगमेंट्स है उसमें वो कैटर करते हैं। First is pharmaceutical, second is engineering and third is agrochemical. तो मेजरली जो रेवेन्यूज आ रहे हैं neogen chemicals के that are from the pharmaceutical segment. तो फार्मास्यूटिकल यदि आप देखोगे तो ये सिक्लिकल इंडस्ट्री नहीं है, एक सेक्युलर इंडस्ट्री है। एग्रोकेमिकल इंडस्ट्री में थोड़ा सिक्लिकलिटी है but that is majorly due to the monsoon. पर यदि एग्रोकेमिकल्स में यदि आप सिर्फ एक्सपोर्ट्स पे ज़्यादा फोकस करोगे तो ये जो सिक्लिकलिटी है वो भी चला जाएगा। And I will prove it with comparing with the PI industries के जो एक्सपोर्ट्स के रेवेन्यूज है। You will then come to know कि agrochemicals also can be a very huge opportunity for the company like Neogen Chemicals. तो यहाँ पर यदि आप देखो तो neogen chemicals के लगभग 2020 में मैक्सिमम जो रेवेन्यूज थे 85% के revenues that they got from pharmaceutical segment, और 2016 में ये परसेंटेज जो था वो 52% का था। तो अभी neogen chemicals का नेक्स्ट प्लान ये है कि उनको एग्रोकेमिकल्स का जो शेयर है in terms of percentage in their total आप देखोगे तो जो रेवेन्यू मिक्स है उसमें उनको इंक्रीज करना है just to diversify and not too much dependent on one sector. Now will see about their customer concentration. तो यदि आप देखोगे तो 2009 में neogen chemicals के पास लगभग 668 कस्टमर्स थे and it had increase to almost 1348 customers in 2018। तो ये आपको सारा जो डेटा है वो DRHP से मिल जाएगा। इसके अलावा यदि आप टॉप 10 कस्टमर्स का रेवेन्यू में कंट्रीब्यूशन देखोगे तो 2016 में it was about 52.8% and यदि आप देखोगे तो 2018 में it had reduce to 44.4। तो कॉन्सेंट्रेशन कम हो रहा है and it is good thing for the Neogen, क्योंकि जैसे जैसे जो टॉप 10 कस्टमर्स का कंट्रीब्यूशन कम होगा वैसे ही उन पर जो डिपेंडेंसी है that will again आप देखोगे तो कम डाउन, और इसीलिए जो बिजनेस है वो काफी आप देखो तो स्टेबल हो सकता है आगे जाके।
Now will discuss about जो चेंज इन रेवेन्यू मिक्स हो रहा है एंड इसके आगे जाके क्या इंपैक्ट आ सकता है on their margin and their profitability. तो करंटली यदि आप देखोगे तो neogen chemicals के जो मोस्ट ऑफ द रेवेन्यूज है वो ब्रोमिनेशन या bromine रिलेटेड जो डेरिवेटिव्स है इससे ही आते हैं। लगभग 50% of their business is coming out of bromine. इसके बाद में यदि आप देखोगे तो 20% एडवांस इंटरमीडिएट, CSM यानी custom synthesis manufacturing से लगभग 10% एंड Lithium से लगभग 20% आ रहे हैं। तो it is estimated in future that कि bromine will reduce to 40%, CSM जो 10% से इंक्रीज होकर 20% होगा और जो Lithium और एडवांस इंटरमीडिएट्स है that will more और लेस रिमेन सेम। तो यहाँ पर इंटरेस्टिंग चीज यह है कि जैसे जैसे जो CSM और जो एडवांस इंटरमीडिएट्स का टोटल रेवेन्यू में शेयर इंक्रीज होगा वैसे ही उनके जो मार्जिन है वो आगे जाके काफी बेटर हो गए। Generally advance intermediates contributes largest amount of their margins, जिसमें लगभग ग्रॉस मार्जिन 50% के है। और यदि आप यही कंपेयर करोगे to their other products specifically into bromination, तो जहाँ पे उन्होंने ज़्यादा इनोवेशन किया नहीं है तो gross margin are generally about 35 to 40 to 45% maximum. पर एडवांस इंटरमीडिएट्स में यहाँ पर मार्जिन ज़्यादा है। मार्जिन बढ़ने के बाद their ROC also can increase, इसके बारे में हम आगे जाके डिस्कस करेंगे। तो यदि आप देखोगे करंटली organic and inorganic के जो उनके रेवेन्यूज है तो organic looks very very structural story. तो 2016 में organic यानी बेसिकली जो bromine बेस्ड derivatives है उनसे 73 करोड़ के रेवेन्यूज आए थे and that has increase to 274 crore in 2021। तो यहाँ पे काफी आप देखोगे तो मल्टीफोल्ड यहाँ पे इंक्रीज हुआ है in last 4 to 5 years. Inorganic में थोड़ा कंसोलिडेशन हुआ है, डेफिनेटली इंक्रीज हुआ है फ्रॉम 27 करोड़ इन 2016 टू लगभग 63 करोड़ इन 2021। बट यहाँ पर जो ग्रोथ है वो फेजेस में आया है, it's not a very secular growth. तो यहाँ पर I think organic story looks very very good compare to inorganic. अभी हम इसके बाद देखते हैं कि neogen chemicals के जो रेवेन्यूज है उसमें से एक्सपोर्ट से कितने आ रहे हैं और लोकल यानी डोमेस्टिक से कितना आ रहा है उनके रेवेन्यूज। जो उनका Lithium या inorganic का सेगमेंट है जिसमें वो बेसिकली जो HVAC machines है या इसके अलावा VAM machine यानी वेपर एब्सॉर्प्शन मशीन्स, तो इसके लिए अलग-अलग उनके क्लाइंट्स है, जैसे कि Thermax is one of their client या कस्टमर, इसके अलावा किर्लोस्कर है या इसके अलावा वोल्टास भी है। तो ये जो मशीन्स वो मैन्युफैक्चर करते हैं ये जो इंजीनियरिंग कंपनीज, उनके लिए Lithium का जो derivatives है that are basically produced by the companies like Neogen. तो ये बेसिकली उनका डोमेस्टिक हो गया। कुछ फार्मा कंपनीज के लिए भी वो आप देखोगे तो प्रोडक्ट्स मैन्युफैक्चर कर रहे हैं। तो यहाँ पर जो डोमेस्टिक इंडस्ट्री है उसमें लगभग 2016 में जो रेवेन्यूज आए थे that were about 51 crore, जो 2021 में इंक्रीज होके लगभग 179 करोड़ का हो गया। एंड 2016 में आप यदि एक्सपोर्ट्स देखोगे तो that were about 50 crore, जो 157 करोड़ का हुआ है। 2020-2021 में थोड़ा एक्सपोर्ट्स के रिलेटेड इशू था ड्यू टू पैंडेमिक। यहाँ पर आप देखोगे तो करंटली कंटेनर शॉर्टेज भी शुरू है, That's why उनके जो एक्सपोर्ट्स के रेवेन्यूज है वो आपको कम दिखेंगे, पर I think जैसे जैसे बिजनेस आगे प्रोग्रेस करेगा their exports revenues will again increase. तो अभी यहाँ पर हम कंपैरिजन करेंगे with the PI Industries and Neogen. तो यहाँ पर यदि आप राइट साइड के ग्राफ में देखोगे तो पीआई इंडस्ट्रीज का ये बेसिकली CSM का बिजनेस है which is mostly export business, and इसके अलावा जो ब्लू कलर में आप देखोगे तो डोमेस्टिक बिजनेस है। तो domestic business is very consolidating business, it's not a growing business, क्योंकि यहाँ पर सीजनल बिजनेस है, India का मानसून काफी अफेक्ट करता है। And that's why I told कि यहाँ पर सपोज आप एग्रोकेमिकल इंडस्ट्री को भी कैटर करते हो, जैसे कि पीआई इंडस्ट्रीज का most of the business is related with agrochemicals, और agrochemicals as a industry is a consolidating industry, you can call it semi cyclical industry. But ये सेमी साइक्लिकल इंडस्ट्री में भी पीआई इंडस्ट्री जैसी जो कंपनी है, they have shown a tremendous growth over the period of time because they focused more on a export, and that is the key point here. यदि Neogen भी आगे जाके एक्सपोर्ट पे फोकस करता है, suppose specifically related to agrochemicals, तो डेफिनेटली यहाँ पर जो रेवेन्यूज है that can increase the lot. इसके अलावा pharmaceutical already contributing majority of their revenues which is about 85%. तो यहाँ पर एग्रोकेमिकल्स में एंटर होने के बाद if they focus on exports, then ये बिजनेस में ज्यादा आप देखोगे तो there won't be a much issue. अभी हम neogen chemicals ने जो एक्विजिशंस किए थे इसके बारे में डिस्कस करते हैं। तो neogen chemicals ने एक एक्विजिशन किया था धारा फाइन chemicals का, इसमें उनका लगभग 90% का स्टेक है जो बेसिकली रॉ मटेरियल प्रोक्योरमेंट के लिए होगा। इसके अलावा they have done another acquisition called as Solaris in 2016-2017। तो यहाँ पर ये जो बेसिकली एक्विजिशन था that is about for 33 crore. तो यहाँ पर जो वडोदरा का उनका प्लांट है, काराखेड़ी में उनका एक प्लांट है, they have basically 3 units. जो स्मॉलेस्ट यूनिट है या जो सबसे पहले शुरू हुआ था that was basically into Mahape in Navi Mumbai. जो सेकेंड यूनिट उन्होंने 2016-17 में आप देखोगे तो एक्वायर किया था सोलारिस से, वो वडोदरा में काराखेड़ी में है। और जो थर्ड यूनिट है जो सबसे बड़ा यूनिट है और रिसेंटली उसका कैपेक्स चल रहा है, आप देखोगे तो inorganic सेगमेंट का ऑलरेडी हो गया है, ऑर्गेनिक का फिलहाल में चल रहा है, that is into दहेज। तो यहाँ पर एक बड़ा कैपेक्स उन्होंने कंप्लीट किया है, इसके रेवेन्यूज आने वाले कुछ क्वार्टर्स में आ सकते हैं, basically from quarter 3 and quarter 4 of 2022 यहाँ से ग्रोथ आना मुझे लगता है कि शुरू होगा। इसके बारे में अभी हम आगे जाके और डिस्कस करेंगे। Then will come to research and development. तो रिसर्च एंड डेवलपमेंट में यदि आप देखोगे तो the begin with 10 people and only 1 PhD scientist, और अभी उनके पास लगभग आर एंड डी के टीम में 37, आप देखोगे तो 37 लोगों का उनका टीम है और उसमें से 5 टू 6 PhD scientists है। उनका जो रिसर्च एंड डेवलपमेंट का फैसिलिटीज है that is at Mahape and Vadodara, और उनका जो एक्सपेंडिचर था research and development R and D में वो लगभग 3 करोड़ का था 2020-20 में।
60% का जो आर एन डी कैपेसिटी है या जो बेसिकली रिसर्च होता है that is majorly focused on CSM, जो बेसिकली जो innovators है उनके लिए ये नए नए जो मॉलिक्यूल्स है उनका manufacturing करता है। And about 1% of the total revenues are dedicated for R and D expenses. यदि आप देखोगे neogen chemicals का और एक स्पेशलिटी है that basically उनके जो प्लांट्स है कि वो सी जी एम पी यानी good manufacturing practices, these are the manufacturing practices basically set up by the U S F D A. तो Neogen Chemicals is basically following this good manufacturing practices यानी सी जी एम पी प्रैक्टिसेस। अभी हम देखते हैं कि प्रोडक्ट साइज क्या है and how it going to change in future. तो यदि आप bromine में देखोगे तो bromine जो मॉलिक्यूल है generally it is seven to fourteen dollar का मॉलिक्यूल, जिसमें जो ग्रॉस मार्जिन है that are from thirty to forty five percent generally. पर जैसे जैसे एडवांस इंटरमीडिएट्स का शेयर इंक्रीज होगा उनके रेवेन्यूज में, उनके मार्जिन इंक्रीज होके, because ये जो प्रोडक्ट्स है वो लार्ज प्रोडक्ट्स है थोड़े, from seven to fourteen dollar they can move to hundred to two hundred dollars और एडवांस इंटरमीडिएट्स में जो ग्रॉस मार्जिन है they are about forty to fifty percent. तो यदि आप क्वार्टर फोर 2021 का कॉन कॉल देखोगे तो मिस्टर Harin Kanani, जो बेसिकली जो फाउंडर है मिस्टर Haridas Kanani, उनके वो बेटे हैं, he is basically a joint managing director doctor Harin Kanani, he is a PhD. तो उन्होंने क्या कहा था कि EBITDA level they are basically similar. Now with the advance intermediate some of them use high raw material, so again the range is an average a bit lower. So I think I mentioned gross margins range from 40 to 50% when it comes to advanced intermediates and about 30 to 45% when it comes to bromine derivatives. So जैसे जैसे neogen chemicals will move from bromine based derivatives to more advanced and more complex nature of molecules, then I think ये जो margins है that can increase a lot. That is a basically one trigger. इसके अलावा यदि आप neogen chemicals का प्रोडक्ट पोर्टफोलियो देखोगे तो neogen chemicals ने सिर्फ 4 प्रोडक्ट से शुरुआत की थी 1991 में, एंड करंटली यदि आप देखोगे 2021 में तो they have about 224 products and I think they have added 2 more products in quarter one 2022. तो क्वाइट इंटरेस्टिंग स्टोरी की एक छोटे बेस से ये जो कंपनी है उन्होंने काफ़ी ज़्यादा ग्रो किया है एंड आई एम एक्सपेक्टिंग यहाँ पर मैनेजमेंट काफ़ी अच्छा है। And again I will tell you more about the management. यहाँ पे अनुराग सुराना करके आप देखोगे तो he is also on a board, तो इसके बारे में हम आगे जाके डिस्कस करेंगे। पहले हम फ्यूचर कैपेक्स के बारे में देख लेते हैं। तो करंटली उनका जो कैपेसिटी है वो यदि आप देखो तो ग्लास लाइन का लगभग 1,30,000 लीटर्स का है, नॉन ग्लास लाइन का लगभग 24,000 लीटर्स का है। एंड ये जो कैपेक्स है वो बेसिकली दो फेजेस में होने वाला है, फेज 1 एंड फेज 2। ये जो कैपेक्स है वो दहेज में आ रहा है। तो फेज 1 में यदि आप देखोगे तो it's about 50 to 60 crore of capex in organic and 15 crore का capex is basically for inorganic, यानी Lithium का 15 करोड़ है एंड bromine का लगभग 50 टू 60 करोड़ है।
तो ये जो कैपेसिटी एडिशन फर्स्ट फेज के बाद में होगा वो लगभग one lakh twenty six thousand litres का होगा ग्लास लाइन में, and it will increase to about two lakh fifty six thousand from one lakh thirty thousand initially. और जो सेकेंड कैपेक्स है उसमें और 78,000 लीटर्स ऐड होने वाला है ग्लास लाइनिंग की जो उनकी रिएक्टर्स की कैपेसिटी है, एंड नॉन ग्लास लाइन में लगभग 32,000 litres they are going to add, and this capex is about 75 crore. तो टोटल यदि आप देखो तो 130 करोड़ का वो कैपेक्स कर रहे हैं और इसके बाद में टोटल उनकी जो कैपेसिटी हो जाएगी ग्लास लाइनिंग की वो three lakh thirty four thousand litres हो जाएंगी, एंड जो नॉन ग्लास की कैपेसिटी है that is about 56,000 litres. तो अभी हम देख लेते हैं कि उनका जो कैपेक्स है वो फाइनेंशियल्स में कैसे रिफ्लेक्ट कर रहा है। तो यदि आप सी डब्ल्यू I P देखोगे यानी कैपिटल वर्क इन प्रोग्रेस, तो यहाँ पर there is a major huge huge change into their C W I P. इसका मतलब एक बड़ा कैपेक्स आने वाला है। तो यहाँ पर यदि आप देखोगे तो 2020 में सी डब्ल्यू I P सिर्फ 3 करोड़ का था and which has increase to 2021 में 115 करोड़। तो इससे हमें यह भी दिखता है कि जो chemical कंपनीज है they are doing very very huge capex. यदि आप दीपक नाइट्राइट देखोगे तो they are doing about 1000 crore का capex. Aarti industries next 2 years में लगभग 1500 करोड़ का कैपेक्स करने वाली है। इसके अलावा यदि ये एग्जांपल में आप neogen chemicals देखोगे तो उन्होंने भी एक बड़ा कैपेक्स अनाउंस किया है। इसके अलावा अरोमेटिक्स यानी ओरिएंटल अरोमेटिक्स कंपनी है, they are also doing a major capex. इसके अलावा जो पोषक कंपनी है they are also increase their capex about by three x. तो मोस्ट ऑफ द chemical जो कंपनीज है that became very very aggressive, everyone is doing a capex and I feel अभी जो फ्यूचर में अपॉर्चुनिटी होगा that will be very very huge opportunity. सिर्फ आपको राइट प्लेयर्स जो है वो उनको सिलेक्ट करना है and I think it can be a major wealth creator for next 5 to 10 years as a chemical segment. And gross block में यदि आप देखोगे तो ग्रॉस ब्लॉक भी 88 करोड़ से इंक्रीज होकर 120 करोड़ हुआ है, जो 2022 फाइनेंशियल ईयर में और इंक्रीज हो जाएगा once their current C W I P यानी जो उनका जो कैपेक्स है वो कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद में अभी हम उनके ईबिटा मार्जिन एंड रेवेन्यूज देखते हैं। तो यदि आप देखोगे तो EBITDA margin are almost increasing from 14% in 2016 to 19.4% in 2021 और जो ग्रॉस मार्जिन है they are more और less stable about at 40 to 41%। I think जैसे जैसे आगे जाके CSM यानी जो custom synthesis manufacturing है या जो एडवांस इंटरमीडिएट्स है इसका पोर्शन बढ़ेगा उनके टोटल रेवेन्यूज में या कंट्रीब्यूशन बढ़ेगा, वैसे उनके gross margin and EBITDA level के मार्जिन है that will again increase a lot. So that is my expectation. तो इसके लिए कुछ समय लगेगा, ये इमीडिएटली नहीं होगा, it can take again maybe next 4 to 5 years, but story looks good. अभी हम देखते हैं कि ये जो रेवेन्यू रियलाइजेशन है it is more toward second half of the year. First half में कम रेवेन्यूज आते हैं, सेकेंड हाफ में कुछ ज्यादा रेवेन्यूज आते हैं। इसका एक रीजन तो ये है कि as summer breaks hits the Europe, many pharmaceutical industries pile up their inventory, thus creating rise in demand. And जो सेकेंड रीजन है that is more important, जो HVAC machines है that basically get उनका जो डिप्रिसिएशन है that they get last months of the year, and इसीलिए जो मोस्ट ऑफ द जो रेवेन्यूज लिथियम साइड से आते हैं या inorganic साइड से आते हैं They are basically depend on HVAC machines और इसीलिए ये जो कंप्लीटली neogen chemicals का बिजनेस है that is more toward the H two यानी सेकेंड हाफ में आएगा। अभी आप देखोगे तो ये ईयर में भी I am expecting a quite a bit of growth during the second half, क्योंकि उनके जो कैपेक्स है दैट आर ऑलमोस्ट कंप्लीटेड और जो कस्टमर के ट्रायल्स है वो भी कंप्लीट हो गए हैं एंड इसीलिए ये जो नया कैपेसिटी एक्सपांशन उन्होंने किया है इससे काफ़ी अच्छे रेवेन्यूज आ सकते हैं। That is basically my estimation. इसके बाद में अभी हम फाइनेंशियल्स देख लेते हैं, डेट टू इक्विटी कैसा है। तो डेट टू इक्विटी ये केस में काफ़ी ज़्यादा है, यानी मोर देन वन है। आई थिंक बिलो वन वो फिर से जा सकता है आफ्टर दिस कैपेक्स। तो इसमें आप कंपेयर भी कर सकते हो कि शॉर्ट टर्म डेट और लॉन्ग टर्म डेट कितना है। जनरली ये जो कंपनी है उसमें काफ़ी ज़्यादा वर्किंग कैपिटल आप देखोगे तो इसकी रिक्वायरमेंट होती है because of the nature of their inventories. तो इन्वेंटरीज में काफ़ी आप देखोगे तो they have to spend a lot. यहाँ पे उनको जो इन्वेंटरीज है यानी जैसे कि bromine की इन्वेंटरीज है या रॉ bromine है that they have to procure from out of India. तो जनरली वो जो स्टॉक है वो थोड़ा ज़्यादा रखते हैं और इसीलिए Neogen का I would say जो वर्किंग कैपिटल है वो थोड़ा स्ट्रेच है। तो जैसे ही उनका ये जो दहेज का कैपेक्स है वो कंप्लीट होकर उससे रेवेन्यूज आना शुरू होगा तो I think उनका जो वर्किंग कैपिटल है वो रिड्यूस हो जाएगा, डेट भी कम हो जाएगी एंड जो आरओसी है उसमें भी हमें कुछ इंप्रूवमेंट दिख सकती है। अभी हम देखते हैं कि असेट टर्नओवर उनके दोनों फेजेस का कैसा है। तो जो फर्स्ट फेज था उसमें ऑर्गेनिक का कैपेक्स लगभग 50 टू 60 करोड़ का था, जिससे जो रेवेन्यू पोटेंशियल है it was about 100 to 120 crore. तो यदि आप असेट टर्न्स देखोगे तो it is almost at two x. Inorganic में यदि आप देखोगे तो कैपेक्स जो था वो 15 करोड़ का था Lithium के रिलेटेड, एंड inorganic में generally asset turns are higher compare to organic business. तो यहाँ पर यदि आप देखोगे तो asset turns are almost 3 and phase 2 में जो कैपेक्स आने वाला है वो लगभग 55 करोड़ का है और इससे जो रेवेन्यूज आएंगे वो लगभग 150 टू 175 करोड़ के आएंगे। तो यहाँ पे conservatively I wrote 2x, it can be about more than 2x also. तो टोटल जो कैपेक्स है फेज 1 और फेज 2 का दहेज का that is about 130 crore और इससे जो इंक्रीमेंटल रेवेन्यूज आएंगे that is about 300 to 320 crore. तो यहाँ पर again asset turns would be 2 to 2.5 times. तो करंटली यदि आप देखोगे तो 2021 के उनकी जो रेवेन्यूज थे that was about 336 crore. तो यदि आप ये 300 करोड़ उसमें ऐड करते हो तो 2024 का कंपनी का target is 650 crore of revenues, while 2022 current financial year में जैसे उनके फर्स्ट फेज के जो रेवेन्यूज आने शुरू हो जाएंगे तो company is expecting about 450 crore of revenues which is almost about 30 to 35% growth. तो यहाँ पर काफ़ी हाई ग्रोथ फिलहाल में आप देखोगे तो ये कंपनी को आ सकता है because of their new capex of phase 1 and incrementally phase 2 का जो कैपेक्स है वो कंप्लीट होने के बाद they can reach about 650 crore of revenues till 2024 financial year.
अभी हम आरओसीई के कुछ इंटरेस्टिंग डिटेल्स देख लेते हैं। यहाँ पर मैंने आरओसीई के तीन अलग-अलग ग्राफ्स प्लॉट किए हैं। तो यहाँ पर क्या हुआ है कि 2016 में they basically acquired a company called as Solaris. तो ये जो कंपनी है वो बेसिकली गुजरात में वडोदरा में काराखेड़ी ये जो प्लेस है उसमें उन्होंने एक्विजिशन किया था और काफ़ी बड़ा लैंड उन्होंने लिया था, लगभग 33 करोड़ का ये एक्विजिशन था। तो ये जो काफ़ी बड़ा लैंड उनके पास ऑलरेडी अवेलेबल है, तो ये लैंड पे they can set up multiple MPPs, MPPs यानी मल्टीपल प्रोडक्ट प्लांट्स। तो यहाँ पर लैंड का वैल्यू आप देखोगे तो it is basically hitting and that's why उनका जो आरओसी है वो आपको थोड़ा कम नजर आएगा। इसके अलावा जो सीडब्ल्यूआईपी भी था यानी कैपिटल वर्क इन प्रोग्रेस 2021 में, that was quite a large, about 125 crore का था। तो यदि आप उसको सब्ट्रैक्ट करके एक्चुअल बिजनेस का आरओसी कैलकुलेट करोगे without CWIP and without land, तो almost it is about 38% in 2021 और एक्चुअल में आपको दिखेगा वो 20% के आसपास है। तो ये इमीडिएटली 38% नहीं होगा, बट आई थिंक जो ट्रेंड होगा नेक्स्ट कुछ सालों में, it will move from 20 to 22, 24, 25, slowly it will start increasing because capex complete होगा, जो लैंड का यूटिलाइजेशन है वो बेटर होगा। यहाँ पर operating leverage will definitely start playing in next 2-3 years और इसीलिए जो सारे फाइनेंशियल रेशोज हो गए in future they will start looking better. अभी हम इसके बाद में पोर्टर 5 फोर्सेस देखते हैं। तो फर्स्ट जो फोर्स है threat of new entrance, that is low, and इसके जो रीजंस है वो basically the chemistry of bromine is niche and it's quite difficult to handle and it's a highly reactive in nature. इसमें आर एन डी स्किल्स लगते हैं to run the plant at optimal utilization and generally it acts as the entry barrier. So this is the first force and threat of new entrants are quite low in the bromination industry. Threat of substitutes are also quite low because bromine जो इंडस्ट्री है, जो chemistry है, has specific applications which can't be replaced by other chemistries. And to reduce the dependence on bromine, Neogen is adding other chemistries in its portfolio. तो यहाँ पर डाइवर्सिफिकेशन वो भी कर रहे हैं, पर bromine का डायरेक्टली ऐसा कोई रिप्लेसमेंट दूसरा chemistry नहीं है। थर्ड बेसिकली जो फोर्स है that is bargaining power of customer, which is basically medium in nature because जो प्राइजेस है रॉ मटेरियल्स के they are quite volatile depending on international prices, specially जो Lithium के प्राइजेस है they are quite volatile. And इसीलिए जो कंपनी है उनका जो लॉन्ग टर्म कॉन्ट्रैक्ट्स है उनके बेसिकली सप्लायर्स के साथ generally for lithium as well as bromine. तो यहाँ पर पहले Lithium के 1 ईयर के कॉन्ट्रैक्ट्स होते थे, बट रिसेंटली Lithium का प्राइस काफी गिर गया था, इसीलिए उन्होंने थ्री थ्री मंथ्स का जो कॉन्ट्रैक्ट है वो किया था। बट Neogen का जो एसोसिएशन है उनके सप्लायर्स के साथ that was from a long period of time. इसके बाद में जो नेक्स्ट फोर्स है that is bargaining power of customers. तो यदि आप देखोगे तो that is also medium in nature, क्योंकि जो मार्जिन्स है bromine के that are about 30 to 40%, while CSM के मार्जिन जो है वो 50% के है। तो यहाँ पर जैसे जैसे वो और इनोवेशन करेंगे their margins will I think increase from 30-40% gross level to 50%.
Rivalry among competitors is also again quite low because most of the जो इंडस्ट्री है that is into commodity type of bromine जो फ्लेम रिटार्डेंट्स में जनरली यूज होता है। तो ये जो स्पेशलिटी ब्रांच है, एक तो इसके यूजेस थोड़े लिमिटेड है, इसका टोटल मार्केट साइज जो हम आगे जाके देखेंगे that is about 1 billion dollars. तो इसीलिए competition I think it's quite low because it's a R and D driven basically, uh, industry या chemistry. And again specifically niche जो ब्रोमिनेशन इंडस्ट्री है उसका जो साइज है that is bit small. अभी हम मैनेजमेंट के बारे में डिस्कस करेंगे। जो फाउंडर है मिस्टर कनानी यानी Haridas Kanani, तो he is a graduate from IIT Bombay in chemical engineering and he is also known as Bromine Man of India. इसके अलावा he is a currently chairman of Neogen and leading R and D team for the innovation. इसके बाद में उनके जो बेटे हैं मिस्टर Harin Kanani, तो he is also basically graduate from, uh, Mumbai IIT from chemical engineering और उसके बाद में उन्होंने PHD भी किया था। And after that I think he also worked into a DuPont and उनको कुछ एक्सपीरियंस है उसके related. And currently he is a joint, uh, managing director for the Neogen Chemicals. There is a third person which is also quite interesting, Anurag Surana. तो उनका आप यदि बैकग्राउंड देखोगे तो basically he is from the PI Industries और उनको लगभग 15 इयर्स का एक्सपीरियंस है and I think he is basically leading Neogen का CSM business. तो काफ़ी इंटरेस्टिंग टीम है। So will discuss more about mister Anurag Surana. तो he is a director on board and mentor to CSM, uh, basically segment. उनका जो प्रायर PI industry का एक्सपीरियंस था that might be help the Neogen to grow in future. इसके अलावा यदि आप देखोगे तो मिस्टर अनुराग सुराना का एक कंपनी है जिसका नाम है Kagashin Global Networks. So that company is also holding about 3 lakh shares into Neogen Chemicals और, अ, लगभग 1.29% आ जाता है टोटल इक्विटी का। तो what he wanted to say related to Neogen is कि strategy is to find innovative process of doing work for the customers. Whenever a customer feels that Neogen has the capabilities to innovate, he gives us the project irrespective of whether it is bromine or not. तो यहाँ पर उनका कहने का यही मतलब है, ये आपको बिटवीन द लाइंस रीड करना पड़ेगा। तो मैनेजमेंट का फोकस यही है कि it's not only story related to bromine या उसके derivatives, इंक्रीमेंटल जो स्टोरी होगा Neogen का आगे जाके एक 5 टू 10 इयर्स 15 इयर्स में, that will be more towards other chemistries in which Neogen will develop the competency, क्योंकि उनका जो मैनेजमेंट है I think it's quite a very interesting management. सारे के सारे आप देखो तो टेक्नोक्रेट्स है, आईआईटी बॉम्बे से बेसिकली उनका जो chemical engineering हुआ है, बहुत जो फाउंडर है और उनका जो सन या उनका जो बेटा है, एंड अनुराग सुराना है जो है उनको भी काफ़ी एक्सपीरियंस है from PI Industries. PI Industries से और भी आप देखोगे तो उनके कंपनी में यानी Neogen में काफ़ी अलग-अलग और एम्प्लॉयज़ है। तो I think जो बोर्ड है या जो बेसिकली टीम है एक स्मॉल कंपनी का, it's quite a strong team. इसके बाद में अभी हम कुछ कॉन कॉल्स के डिटेल्स देखते हैं। तो this is the basically snippet from the quarter one 2022 con call.
तो यदि आप देखोगे तो यहाँ पर एनालिस्ट उनको काफ़ी बार पूछा है उन्होंने कि are you very conservative in nature, या जो 450 करोड़ का गाइडेंस आपने दिया है इतना बड़ा कैपेक्स करने के बाद, क्या ये कंजर्वेटिव है या नहीं। तो ये जो क्वेश्चन था इसके रिलेटेड यदि आप देखोगे तो Harin Kanani या बेसिकली जो जॉइंट मैनेजिंग डायरेक्टर है, तो he said कि I will be very happy if I am proven conservative on this. तो I think company is not very aggressive in terms of giving a guidance, but उनका जो एग्जीक्यूशन है आई थिंक टिल नाउ काफ़ी इंटरेस्टिंग रहा है। और ये जो 450 करोड़ का वो अचीव कर लेते हैं, मे बी थोड़ा ज़्यादा भी कर सकते हैं 2022 में। Then will come to know exactly कि उनकी कैपेसिटीज क्या है या कैपेबिलिटीज क्या है for handling this biggest capex in history of Neogen. यदि आप ग्लोबल कंपटीशन देखोगे तो Albemarle which is US based company, Lanxess which actually got acquired by Chemtura, इसके बाद में ICL है या मैनाक है, but most of these companies are आप देखोगे तो they are into commodity kind of a bromine, या जिसका जो यूज है that is for the flame retardants. जो स्पेशलिटी bromine है उसमें थोड़ा कंपटीशन कम है। मैनाक का आई थिंक कुछ पोर्शन जो है that is for I think the speciality bromine या नीश bromine प्रोडक्ट्स। अभी हम देखते हैं कि प्राइसिंग पॉलिसी जनरली क्या होता है। So when the prices are falling तो Neogen जनरली ट्राई करता है कि उनके जो पर केजी के मार्जिन है that they at least wanted to protect. Always remember, जब भी रॉ मटेरियल की प्राइसेस गिरती है तभी जो परसेंटेज के मार्जिन है वो बढ़ जाते हैं, क्योंकि बेस जो है वो कम हो जाता है। एंड जब भी रॉ मटेरियल के प्राइसेस इंक्रीज होते हैं, जैसे कि क्वार्टर वन 2022 में most of the chemicals companies में आप देखोगे तो रॉ मटेरियल के प्राइसेस कम हो गए, इसीलिए जो परसेंटेज मार्जिन है that actually got reduce. तो जनरली neogen chemicals का ये प्रैक्टिस है या ये वो ट्राई करते हैं कि जब भी रॉ मटेरियल की प्राइसेस कम होती है they wanted to protect their per KG margin, basically generally वो प्रोटेक्ट कर पाते हैं। एंड जब भी प्राइसेस इंक्रीज हो जाती है तो पर केजी तो जनरली प्रोटेक्ट हो ही जाते हैं, but then in this case percentage margin गिर जाते हैं, तो they wanted to protect basically their percentage margin when prices goes up. तो यहाँ पर आप देखोगे तो क्वाइट इंटरेस्टिंग ये स्टोरी है। यहाँ पर मैनेजमेंट ने जो भी गाइडेंस दिया है तो generally they able to fulfil their guidance. Actual जो हमें कंक्लूजन मिलेगा that will be after their capex, यानी 2022 will be very very interesting basically year for Neogen Chemicals whole history, क्योंकि सबसे बड़ा कैपेक्स जो है वो अभी ऑनलाइन आएगा या जिससे रेवेन्यूज आएंगे। Then will see कि जो Harin Kanani है joint managing director son of the founder, तो वो क्या कह रहे हैं। We have got the better margins whenever we have done the innovation और whatever we have done something very unique, either in terms of quality और रजिस्ट्रेशन और in terms of process, that is the place which has good margins. So I don't want to say broadly inorganic better और organic. तो ये क्वेश्चन था बेसिकली inorganic बेटर है या organic बेटर है, या जनरली मुझे भी थोड़ा लगता है कि organic जो बिजनेस है that is bit better, but when he is saying कि organic या inorganic में ऐसा डायरेक्ट कंपैरिजन नहीं है कि जहां पर भी वो इनोवेशन करेंगे उससे उनके जो मार्जिन है वो आगे जाके बेटर हो गए, या हिस्टोरिकली भी ऐसा ही हुआ है। अभी हम neogen chemicals के organic और inorganic सेगमेंट के कस्टमर्स या क्लाइंट्स देख लेते हैं which they disclose basically.
इसमें काफ़ी अनडिस्क्लोज क्लाइंट्स भी हो गए क्योंकि यहाँ पे एनडीएस होते हैं, non disclosure agreements from the innovator and these companies. तो वो जो कस्टमर्स या क्लाइंट्स है that basically we won't come to know. पर जो डिस्क्लोज्ड है उसमें यदि आप देखोगे तो ऑर्गेनिक सेगमेंट में they have companies like Mylan या जो पिरामल है, औरोबिंदो फार्मा है, दिवीज है या हेट्रो है या सीबीसी, ये बेसिकली आई थिंक जापान का ग्रुप है। तो many clients are there. Inorganic segment में यानी जनरली जो लिथियम बेस्ड सेगमेंट है उसमें थर्मैक्स करके उनका एक क्लाइंट है, किर्लोस्कर है या वोल्टास है। तो ये जो कंपनीज है इसके लिए Neogen बेसिकली Lithium Bromide जो बेसिकली कंपाउंड है that they provide for this HVAC VAM यानी वेपर एब्सॉर्प्शन मशीन्स। तो इसके लिए जो Lithium Bromide लगता है वो बेसिकली Neogen उनको प्रोवाइड करता है। तो अभी हम देखते हैं कि very interesting thing which is size of the opportunity in advance intermediates. तो जनरली आप देखोगे यदि कॉन कॉल पढ़ोगे तो ये बेसिकली एनालिस्ट को लग रहा है कि ये जो अपॉर्चुनिटी साइज है फॉर स्पेसिफिकली Bromine या नीश Bromine या स्पेशलिटी Bromine, ये अपॉर्चुनिटी साइज बहुत बड़ा नहीं है, इसीलिए Neogen का फ्यूचर में जो ग्रोथ है वो बहुत ज़्यादा नहीं होगा। तो इसके related what is our research या मुझे क्या लगता है या और इसके रिलेटेड मैनेजमेंट ने भी कुछ कमेंट्स किए हैं, तो will try to read in between the line and actual में यहाँ पर स्टोरी जो है वो कैसे डेवलप हो सकता है in future, that also will discuss. तो यदि आप देखोगे तो फर्स्टली उनका जो सिर्फ Bromine यानी नीश Bromine का जो अपॉर्चुनिटी है that is only about 5000 to 7000 crore, about 1 billion dollar का यहाँ पर अपॉर्चुनिटी है। और इसीलिए most of the analyst think कि ये जो ब्रोमिनेशन है या जो neogen chemicals है उसका ग्रोथ आगे जाके कम हो जाएगा, that is their basically understanding. पर यहाँ पर और कुछ बड़ी अपॉर्चुनिटीज है लाइक फॉर एग्जांपल एग्रोकेमिकल्स में। तो एग्रोकेमिकल्स में टोटल जो इंडस्ट्री साइज है स्पेसिफिकली फॉर एआई यानी एक्टिव इंग्रेडिएंट एंड इंटरमीडिएट्स, तो that is about 5 to 7 billion dollars. Intermediates for pharma यदि आप देखोगे तो that is very very huge, that is about 30 billion dollar. It is not only related to bromine but other different chemistries. तो यहाँ पर कंपनी का फोकस यही है कि till now they have focused into bromine derivatives, आगे जाके their focus will be majorly for other chemistries like जो एडवांस इंटरमीडिएट्स है। और इससे आप देखोगे तो ये सेगमेंट में जो अपॉर्चुनिटी साइज है is very very huge, 30 billion dollars का फार्मास्यूटिकल के इंग्रेडिएंट्स में, so it's a very huge opportunity. और इसके अलावा Lithium का जो अपॉर्चुनिटी है that is about 1200 crore, और जो products currently R and D में है तो उसका जो अपॉर्चुनिटी साइज है that is about 2000 to 3000 crore. तो I think हमें सिर्फ Bromine के रिलेटेड ही फोकस नहीं करना चाहिए, जो Bromine के डेरिवेटिव्स है we should not focus much on that, क्योंकि जो आगे का ग्रोथ आएगा that will be lesser on a bromine derivatives and more on a advance intermediates. बाकी जो अलग-अलग chemistry वो आगे जाके हैंडल करने वाले हैं या currently also they are handling, जैसे कि अल्काइलेशन हो गया या ऑक्सीडेशन है या इसके अलावा डीहेलोजनेशन है या हेलेक्स reaction है, सुजुकी कपलिंग या बायोकैटलिस्ट, हाइड्रोजनेशन, तो these are basically a future triggers. तो हमें in between the lines read करना है कि मैनेजमेंट क्या कह रही है और ये जो बिजनेस है वो फ्यूचर में कहाँ जाने वाला है। तो let's conclude this Neogen Chemicals का detail analysis by one of the quotes by Charlie Munger, और ये मेरा एक फेवरेट कोट है, मैंने यहाँ पर मेरे ऑफिस में भी ये कोट लगाया है। तो let's see what he says. Spend each day trying to be a little wiser than you were when you woke up. Discharge your duties faithfully and well. Systematically you will get ahead, but not necessarily in fast spurts. That is very important. Nevertheless, you will build a discipline by preparing for the fast spurts. Slug it out 1 inch at a time, day by day. At the end of the day, if you live long enough, most of the people will get what they deserve. तो it's a very very interesting quote और मुझे लगता है कि Neogen Chemicals is going in a right direction. They are doing a big capex and इसके लिए उन्होंने पहले आर एन डी किया है, they have gathered their team and basically इसका जो आउटकम है वो एफ वाई ट्वेंटी टू के एंड में आएगा। And if basically they able to scale this up तो आगे जाके और कुछ कैपेक्स आएंगे, तो उनके पास इतना लैंड अवेलेबल है बेसिकली करंटली कि they can set up more 3 to 4 basically more M P Ps यानी मल्टी प्रोडक्ट जो यूनिट्स होते हैं। तो आगे जाके जो ग्रोथ है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा और ये हमें फिलहाल में उनके प्रॉफिटेबिलिटी में अब तक नजर आ रहा है, that is without much of a capex. तो 2016 में जो 5 करोड़ का पैट था वो इंक्रीज होके लगभग 31 करोड़ का हुआ एंड जो प्रॉफिटेबिलिटी का परसेंटेज रहा यानी पैट का percentage that also increase from 5.2% to 9.3%। तो यहाँ पर डेफिनेटली जो ऑपरेटिंग लेवरेज है that is playing out. और इसके अलावा जो दहेज का कैपेक्स है वो कंप्लीट होने के बाद there will be a second round of operating leverage. तो I think next 4-5 years के लिए Neogen Chemicals looks quite interesting. आपको भी इन्वेस्ट करना है लॉन्ग टर्म में स्मॉल एंड मिड कैप्स में स्पेसिफिकली, जहां पर जो अपॉर्चुनिटीज है like Neogen Chemicals which are not discovered by the market, या जो एनालिस्ट है generally they are focusing more on a large cap company जो सबको पता है, रिलायंस, टीसीएस जो इन्फोसिस है, तो इसमें ग्रोथ मुझे लगता है कि थोड़ा लिमिटेड होगा। बट ये जो अनडिस्कवर्ड अपॉर्चुनिटीज है इसमें बेसिकली आवर कॉम्पिटेंसीज और हमारा जो मेजरली रिसर्च होता है वो ऐसे ही अनडिस्कवर्ड अपॉर्चुनिटीज में होता है। तो if you also wanted to मैं डिटेल में वीडियो चाहिए होगा तो जरूर आप मुझे नीचे कमेंट में लिख के बता सकते हो। स्पेसिफिकली यदि आपको पोषक के रिलेटेड कोई वीडियो चाहिए होगा तो डेफिनेटली आप मुझे नीचे कमेंट में लिख के बताओ।